तो शर्ट क्या थी? आपने मेरे साथ-साथ इन संतंस को बोल कर प्राक्टिस करना है. तो हर एक संतंस को आपने दो बार बोलना है. मेरे साथ-साथ बोलेंगे तो प्राक्टिस ज्यादा अच्छी हो जाएगी. हिम्मत भी मत करना. अपने पीछे देखो. पीछे के इंग्लिष बहाइंड. लुक देखना. लुक बहाइंड यू. इसको आपने बीहाइंड नहीं कहना, ठीक है? क्या बोलेंगे? बहाइंड. बहाइंड. लुक बहाइंड यू. ये बहुत प्यारा है. इसको प्यार करने को मन हो रहा है. It's adorable. मुझे लगता है कि I think that. और फिर आप बाकी बात कर सकते हैं, ठीक है? वो बहुत हुसा है. She's aggressive. अग्रेसिव means जो लड़ाई करने वाला घुसा होता है. ठीक है? और एंग्री means नाराज. ठीक है? एंग्री का क्या मतलब है? नाराज, घुसा. और अग्रेसिव लड़ाई जगडा करने वाला घुसा. ओके? अग्रेसिव Aggression means लड़ाई जगरा करने वाला उसा और aggressive लोग होते हैं All right जो करना रहें Stay alert Stay alert मैं जिन्दा महसूस करता हूँ I feel alive I feel alive Dead or alive जिन्दा या मुर्दा Okay अंदर मत जाओ Don't go inside Don't go inside Inside का उलट क्या है यानि एंटानिम क्या है Outside It's raining outside बाहर बारिश हो रही है तो बाहर मत जाओ Don't go inside यह फोन बहुत दिलकश है बहुत खुबसूरत है This phone is very attractive This phone is very attractive Okay क्या आप प्रैक्टिस कर रहे हैं अगर नहीं तो अभी भी प्रैक्टिस शुरू कर लें दोस्तो अगर आप family में बैटे हैं दोस्तों में बैटे हैं तो थोड़ी देर के लिए side पर हो जाएं दूसरे रूमें चले जाएं और in words को in sentences को बोल कर प्रैक्टिस लाजमी करें हम English सिर्फ और सिर्फ इसी वज़ा से ही नहीं बोल पाते कि हम बोलने की प्रैक्टिस नहीं करते हम मुझ से अलफाज अदा नहीं करते ठीक है तो अलफाज बोलें प्रैक्टिकली खुद को सुनाएं कि आप कैसी English बोल रहे हैं यह घड़ी प्यारी है मेरा कप कहा है मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ जैसा सुनें वैसा बोलें अगर आप चाहते हैं कि वैसी English बोलें जैसी कोई और बोलता है तो उसको कॉपी करना शुरू कर दें जैसा उसको सुनें वैसा ही बोलने की कोशिश करें अपना जो पहले वाला एक्संट है जैसी आवाज आपके कानों में पढ़ रही है वैसी ही आप निकालने की कोशिश करें वैसा ही आप बोलने की कोशिश करें ठीक है मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ वो बहुत बहादुर है मैं मस्रूफ हूँ हंसना बंद करो पुर सुकून हो जाओ ठंडे हो जाओ वो सा छोड़ दो काम डाउन गाड़ी चलाते हुए एहत्यात करो वो इतनी दिलकश लग रही थी और अगर लग रही है तो is She is looking very charming मुस्कुराते रहो Be cheerful फर्श साफ करो Clean the floor पहले ही अंधेरा हो चुका है It's already dark क्या तुमने देखा? Did you see? Did you see? इम्तिहान बहुत मुश्किल था The exam was very difficult The exam was very difficult इम्तिहान बहुत आसान था The exam was very easy The exam was very easy मैं पार्टी को लेकर बहुत पुर्जोशूँ I am very excited about the party I am very excited about the party ये मुंसिफाना नही था यानि इसमें इंसाफ नही था This was not fair This was not fair Was not को अब शार्ट कर लें wasn't This wasn't fair This wasn't fair This wasn't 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 Fair तुम इतने बेवकूफ क्यों हो? Why are you so foolish? Why are you so foolish? Why are you so foolish? तुम इतने नाजूफ क्यों हो? Why are you so fragile? Why are you so fragile? मजाक बहुत मज़ेदार था The joke was very funny The joke was very funny वो दोस ताना है He is friendly He is friendly उनका कांदान अच्छा है Their family is good Their family is good वो बहुत प्यारी लग रही थी She was looking gorgeous She was looking gorgeous दूसरों के लिए मददकार बने दूसरों की help करने वाले बने Be helpful to others Be helpful to others मैं बहुत भूका हूँ I am very hungry I am very hungry आज मेरे पास बहुत जरूरी काम है करने को I am very important work today I am very important Important work today मासूम बनने की कोशिश मत करो Don't try to be innocent Don't try to be innocent Don't try to be innocent आपको इतनी जलन क्यों हो रही है? Why are you so jealous? Why are you so jealous? मेरा मूड हुशकवार है I have a jolly mood I have a jolly mood Ali बहुत शरार्ती है Ali is very naughty Ali is very naughty आपने एक अच्छा लिबास बहना है You are wearing a nice dress You are wearing a nice dress दरवाजा कोलो Open the door Open the door वो बहुत घरीब लोग है They are very poor people They are very poor people They are very poor people मुझे तुम पर फखर है I am very proud of you I am very proud of you तुम बहुत बिवकूफो You are very silly You are very silly वो दिल से मुसकुराई She smiled warmly She smiled warmly मेरी हफ़ताबार छुटी है I have a weekly off I have a weekly off मुझे महाना तन्खा मिलती है I get a monthly salary I get a monthly salary हमें सालाना बोनस मिलता है We get a yearly bonus We get a yearly bonus समयदारी से बात करें Talk wisely Talk wisely उसने शानदार कारदगे का मुझाहरा किया She performed wonderfully She performed wonderfully मैं एरपोर्ट की तरफ जा रहा हूँ I am going towards the airport I am going towards the airport मैं बाहर के मुल्क परता हूँ I study abroad I study abroad बाहर इंताजार करें Wait outside Wait outside सीड़ी के नीचे उतरो Go downstairs Go downstairs और अगर हमें कहना वह सीड़ी से उपर जाओ तो go upstairs ठीक है? Go upstairs वो पास में ही रहते हैं They live nearby They live nearby घर के अंदर खेलो Play indoors Play indoors मेरा कहीं और कारोबार है I have business elsewhere I have business elsewhere कहीं मत जाओ Don't go anywhere Don't go anywhere मैं पूरी तरह से मुत्तफिक हूँ I am fully satisfied I am fully satisfied मुत्माइन हूँ मुत्तफिक हूँ मैंने तकरीबन कर लिया I almost did it I almost did it मैं बहुत था क्या हूँ I am extremely tired ये पूरी तरह तुम पर मनहसर है It's entirely up to you ये बहुत अच्छा है This is too good This is too good मैं बहुत भूगा हूँ I am very hungry अब बहुत अच्छे लग रहे हैं You are looking very good You are looking very good बस यहाँ से चले जाओ Just go from here Just go from here मैं मुश्किल से ही उसे जानता था I barely यानि मुश्किल से I barely knew him I barely knew him क्या ये काफी है? Is it enough? Is it enough? उसकी बहुत आरीफ करते हैं They admire her deeply They admire her deeply मुझसे कभी बात मत करना Never talk to me Never talk to me Alright everyone Here we have completed practicing 70 English sentences for daily use This is it for today We'll be talking in the next video very soon Take care Bye